9th science में चैप्टर 8 जो गति का पाठ है, अध्याय है, उसमें बड़ा अच्छा आंकिक प्रश्न है जो प्रश्न बैंक का भी हिस्सा है, बड़ा महत्वपूर्ण भी है और साथ में बहुत सारा जनरल नॉलेज भी देता है। तो competition के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा कि आसमान में जब बादल छाए होते हैं तो बिजली की चमक भी होती है और बादलों की बादलों की गरज भी होती है। लेकिन अगर हम देखें तो हम क्या देखते हैं कि बिजली की चमक पहले दिखती है, बादलों की गरज बाद में सुनाई देती है। तो एक तो इसका क्या कारण है, दूसरा अगर बिजली की चमक और बादलों की गरज के बीच में 4 सेकंड का समय अंतराल हो तो बिजली गिरने का जो पॉइंट है वहाँ से आपकी निकटतम दूरी क्या हो सकती है, इसकी भी गणना करना। तो ये दो प्रश्न बड़े महत्वपूर्ण हैं और बड़े आपको इसमें मस्तिष्क का उपयोग करना पड़ता है। तो देखिए, सबसे पहला प्रश्न हम देखते हैं कि जब आसमान में बादल छाए हुए हैं, देखिए मेरे साथ साथ आप इसको पढ़िएगा कि जब आसमान में बादल छाए होते हैं तो बिजली चमकने और बादलों के गरजने की क्रिया बार बार होती है। तो बिल्कुल सही है, ठीक है। जब बारिश होने वाली होती है, बादल छाए होते हैं तो बिजली की चमक और बादलों की गरज सुनाई देती, बिल्कुल ठीक है। लेकिन पहले बिजली की चमक दिखाई देती है और उसके बाद में, है ना, सुनाई देती नहीं, दिखाई देती है ना, और उसके कुछ समय पश्चात बादलों के गरजने की आवाज़ हम तक पहुंचती है। तो ऐसा क्यों होता है, है ना। तो बिजली की चमक पहले दिखाई देती है और बादलों के गरजने की आवाज़ देर से पहुंचती है, ऐसा क्यों होता है? तो हमको ये बताना पड़ेगा कि जो बिजली की चमक है वो हमको पहले इसलिए आ, सुनाई देती है क्योंकि प्रकाश की जो चाल है वो तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड है। मतलब प्रकाश एक सेकंड में 3 लाख किलोमीटर आ, चलता है, है ना। तो अब यहाँ पर क्या है कि वायु में ध्वनि की चाल 346 मीटर प्रति सेकंड है, तो ये तो उसकी तुलना में बहुत ही कम है। वैसे ये भी अपने आप में बहुत ज़्यादा है, लेकिन प्रकाश की चाल की तुलना में ये बहुत कम है। तो ध्वनि की चाल बहुत कम है और प्रकाश की चाल बहुत ज़्यादा है। सिंपल बात तो ये कह सकते हैं कि आपको जो बिजली की जो चमक दिखाई देती है वो जल्दी इसलिए दिखाई देती है क्योंकि प्रकाश की चाल जो है वो बहुत ज़्यादा है ध्वनि की चाल से। और बता भी सकते हैं कितनी है कि प्रकाश की चाल three into ten to the power eight metre per second है और ध्वनि की चाल जो है वो तीन सौ छियालीस मीटर प्रति सेकंड है। अब ये तो आपने उसका कारण बता दिया, है ना, कि बिजली गिरने की जगह से अगर आप कहीं खड़े हैं दूरी पर तो आपको प्रकाश की चमक तत्काल आप तक पहुंच जाएगी, है ना। लेकिन जो है ध्वनि को ये दूरी तय करने में ज़्यादा समय लगेगा और उसका कारण आपने बता दिया कि इन दोनों की जो चाल है उसमें बहुत ज़्यादा अंतर है।
अब हमारा अगला प्रश्न है ना, यहाँ सुनाई की जगह दिखाई है, है ना, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न। अब बिजली की चमक और बादलों की गरज के मध्य यदि चार सेकंड का अंतराल हो, जैसे आप जहाँ खड़े हो वहाँ आपको चमक दिखाई देती है और फिर वहाँ से जो बादलों की गरज है वो आप तक आती है, उसमें चार सेकंड का अंतर आता है, ठीक है ना। मतलब जिस जगह से आपने देखा वहाँ से आपने इन दोनों के बीच का जो अंतर है वो चार सेकंड का आ रहा है। तो जो बिजली गिरने के निकटतम बिंदु की दूरी ज्ञात करो, मतलब जहाँ आप खड़े हैं वहाँ से बिजली कितनी दूर गिरी है ये बताना है आपको। कोई बात नहीं, आपको पता चल गया कि चार सेकंड का डिफरेंस है, मतलब क्या है, चार सेकंड का जो डिफरेंस है वो क्या है, वो बिजली की चमक और बादलों की गरज के बीच का अंतर है, ठीक है। तो अब आपको क्या निकालना है, निकटतम बिंदु की दूरी। तो दोनों घटनाओं के बीच जो समय अंतराल है वो चार सेकंड है। तो इतने टाइम में जो इस ये जो अंतराल आपको पड़ा है, इस अंतराल में ध्वनि ने कितनी दूरी तय की, बस यही तो निकालना है। और वही दूरी जो है बिजली गिरने के निकटतम बिंदु की दूरी हो जाएगी। तो चार सेकंड के समय अंतराल में ध्वनि ने कितनी दूरी तय की, तो दूरी क्या हो गई, चाल गुणित समय होता है, हमें पता है चाल बराबर दूरी बटे समय होता है। तो फिर ऐसे में चार सेकंड में चली गई दूरी क्या होगी, तो वो होगा चाल गुणित समय। तो दूरी बराबर चाल गुणित समय। अब समय तो हो गया चार सेकंड, दूरी आपके पास दे रखी है अपने, समय हो गया चार सेकंड और चाल आपको दे रखी है ध्वनि की तीन सौ छियालीस, तो यहाँ तीन सौ छियालीस लिख दीजिएगा। तो आपको ये पता चल जाएगा कि बिजली गिरने के निकटतम बिंदु की दूरी कितनी है, मतलब कितनी दूरी पर बिजली गिरी है, है ना। तो क्योंकि आपने लाइट तो पहले देख ली और फिर उसके चार सेकंड बाद आपको ध्वनि सुनाई दी, तो अब आपको ये पता करना है कि कितनी दूरी पर यह बिजली गिरी है। तो दूरी बराबर हो जाएगा चाल गुणित समय, और चाल किसकी, भाई सीधी सी बात है ध्वनि की चाल। तो तीन सौ छियालीस गुणित चार तो ये हो जाएगा तेरह सौ चौरासी मीटर, मतलब एक दशमलव तीन आठ चार किलोमीटर भी आप इसको लिख सकते हैं। तो हमारे चैनल पर सारे न्यूमेरिकल्स अवेलेबल हैं, आप उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं और सारे न्यूमेरिकल्स को देख भी सकते हैं। लाइव क्लासेस भी होती है और चैनल पर सारे न्यूमेरिकल्स, क्वेश्चन बैंक्स के सारे सॉल्यूशंस, क्वेश्चंस वगैरह सारे आंसर अवेलेबल है। धन्यवाद।